अच्छा क्या इसे देखकर अब आप एक शंकू बना सकते हैं यदि आपको एक शंकू बनाने कहा जाए तो आपको क्या करना होगा एक पेपर लीजिए और किसे भी त्रिज्या का इस प्रकार एक वृत्य काट लीजिए ठीक है इसके बाद जैसे कि आप देख रहे हैं यह दे त्रिज्या खंड खीच रखा है इसे मैं काटकर अलग कर देती हूं अब देखे शंकू को बनाने के लिए उसका जो पाश्प्रिष्ट बनाने के लिए पहले हम एक किसी भी माप की त्रिज्या लेकर एक वृत्त बना लिया और उसके बाद इस तरह से एक त्रिज्या खंड का तुकड़ा हमने अलग कर लिया यह त्रिज्या खंड हमने काटकर अलग कर लिया है और यह जो पाश्प्रिष्ट के लिए शंकू का इस तरीके का आपको प्रिष्ठी जाल मिलेगा इससे हम घुमा कर इस तरीके से थोड़ा सा यहां लाइन बना लीजिए यह ऐसा एक शं कि इसी भी भृत को बनाने के लिए हमें उस वृत की दिज्या चाहिए तो आप यह बताएं कि हम इस शंकू का जो अधार पनाना चाते हैं उसकी तरिज्सया कैसे प्राप्त होगी ध्यान से देखिए हम जब इस कटिंग को जो हमको मिली है इसको जब घुमा रहे हैं इस प्रकार ऐसे जब हम उसको घुमाते हैं यह देख सकी तर्ज्ज्ण को कि तीर्य कुछ आई भी यही है तो आप जब इसको घुमा रहे हैं तभी आपको वृत्य का आधार मिल रहा है याने कि इस चाप की जब लंबाई है उस चाप की लंबाई ही हमारे आधार की परिधी है तो इस चाप की लंबाई यदि हम ग्याद कर लें तो हम इस शंकु के जो ह興奮 सकते हैं और यह वाले वरित्ति की परिधी कितनी होगी है 21DD मैंने ऐल क्यों कहा क्यूंकि मैंने आपसे पहले भी इत शॉयी हमारे शंकों की तीडिय कंशाइए है जिसे हम स्मॉल एल से बताते हैं तो इस प्रकार हम इस त्रिज्या खंड के चाप की लंबाई ग्याद कर लेंगे जिससे हमें मिल जाएगा अधार का अधार की त्रिज्या याने की आर और उसका त्रिज्या से लेकर आप जब अधार खीच लेंगे तो इस शंकू का आप अ हम बात कर लेते हैं शंकु के पार्ष प्रिष्ट के छेत्रफल उसके संपुर्ण प्रिष्ट के छेत्रफल और उसके आयतन की तो यह जो शंकु है इसका पार्ष प्रिष्ट का छेत्रफल यह होता है पाई आरल और इसका आधार याने कि यह है व्रित तो व्रित का छेत्रफल pi r sqr pi rl प्लस pi r square देगा हमको पूरे प्रिष्ठ का याने कि समपोर्ण प्रिष्ठ का छेत्र फल वो कितना होगा Pi r l प्लस pi r m² उसको हल करने पर मिल जाएगा Pi r r plus l वर्गी कई ये हो गया समपोर्ण प्रिष्ठ का छेत्र फल पार्ष प्रिष्ट पाई आर एल बरगी काई अच्छा बच्चो यदि हम शंकू के आधार की त्रिज्या याने की आर उसकी लंबत उचाई है और उसकी तीरेक उचाई एल इन तीनों में एक संबंद ग्याद करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें उसको समझने के लिए देख यह हमने इस पर कार पहना दिया यह देखिया यह अब आप इसको इस तरह से यदि देखेंगे यह रिकिया करें यहां जो तार का मोड है वह अधार का तरह यदि उससे देखें तो केंदर से परिधी तक की जो दूरी है वो आधार की त्रिजिया है यानि की आर और ये लंवत उचाई जो तार की लंबाई आप देख रहे हैं वह एच और शंकु की जो तीर्यक उचाई वह स्मॉल यह तीनों भुजाएं मिलाकर यहां पर आप देख रहे हैं एक समकोन त्रिभुज आपको कर सकते हैं मान लीजिए मुझे यहां पर तीर्यक उचाई याने की एल निकालना है तो उसी स्थिति में मुझे इस आधार की त्रिजिया को नापना होगा इस लंबात उचाई एच को लेना होगा और उससे मैं ग्याद कर लूंगी एल क्योंकि फॉर्मुला होता है कर्ण का इस प्रकार अप एल का एच का और का मान जो है वह पाइथागोरस प्रमय से ग्याद कर लेंगे इस पर आधारित सवालों को परिक्षाओं में पूछा भी जाता है कि चलिए बच्चों अब हम बात करते हैं शंकु के आयतन की लेकिन उसे हम एक गतिविदी से समझेंगे